नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है पहले उसका आंसर देने के बाद ओवरऑल palm reading पर आएंगे। तो यहाँ पर आपका जो क्वेरी है वो ये है कि सर्विस कैसी रहेगी, अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी कर पाएंगे, इसके बाद में हेल्थ कैसा रहेगा, मानसिक बेचैनी कभी-कभी हो जाती है, दूसरों की ज़रूरत पड़ती है, अनजाने कुछ गलतियाँ हो जाती है, कोई बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। पहली बात, ये सारी चीज़ें हो क्यों रही हैं? रीज़न इसके पीछे ये है कि जब भी हमारे हथेली में कोई भी सेपरेट राहु रेखा सिर्फ माइंड लाइन को काट करके जाती है तो उस समय जब हम जितनी भी हमारी योग्यताएं होती हैं, चाहे वो निर्णय लेने की हो, योजना बनाने की हो, खुद पर भरोसा करने की हो, वो सब कमज़ोर हो जाती है। क्योंकि राहु रेखा एक तरीके से डर, भय, चिंता अथवा दोष देते हैं और अगर ये मस्तिष्क रेखा कोई काट के जा रहा है तो मानसिक तनाव कहीं ना कहीं से आता ही है, नहीं आए तो कहीं ना कहीं से ले लेते हैं। राहु ग्रह इस तरीके के जो प्रॉब्लम है ये तकरीबन सभी के लाइफ में देते हैं, थोड़ा-थोड़ा अलग-अलग तरीके से देते हैं। किसी को इतनी प्रबल इच्छाएं दे देते हैं कि वो उसी इच्छाओं के तले दब जाता है। किसी की जो मानसिकता है इतनी बाउंड्री लेस कर देते हैं कि कोई उसी में ही फंस जाता है। किसी को आप जैसा छोटी-छोटी बातें या बेफिजूल की चीज़ों में भी डर, भय, चिंता आ जाता है। यहाँ पर ये राहु रेखा का जो प्रभाव है आपके जीवन में प्रारंभ हुआ है 38 के एज से और इसका अंतिम जो समय रहेगा वो 44 एंड हाफ तक रहने वाला है। यानी 38 से कहीं ना कहीं मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर, थोड़ी बहुत एंजाइटीज, नेगेटिव या ओवर थिंकिंग जैसी चीज़ों को इसने बढ़ावा दिया है। अभी इसका पीक समय चल रहा है 44 एंड हाफ, यानी नेक्स्ट ईयर अप्रोक्स अप्रैल तक आपको थोड़ा और इस तरीके के आभास या इस तरीके की तकलीफ़ें आएंगी, जिसमें मानसिक तनाव कहीं ना कहीं से आएगा और खुद को दोष देते हुए आप पाए जाएंगे कि मेरे कारण किसी को कितनी परेशानी हो रही है, मेरे कारण दिक्कत ना आ जाए। वह सारे तकलीफ परेशानी जो बेफिजूल की हो वो देंगे। इसको ठीक करने के लिए भ्रामरी योगा करना जल्द से जल्द शुरू कर दीजिए। बस ये एक काम करिए। दूसरा, डेली मंदिर हो सके तो विजिट करना शुरू कर दीजिए। किसी भी मंदिर कहीं भी आरती में जाइए, आप पाएंगे कि राहु के जो नेगेटिव असर्स हैं, बेचैनी, असंतुष्टि, खुशियों में कमी, मानसिक शांति में कमी, वो सारी स्थितियां ठीक हो जाएगी। क्योंकि ये रेखा बहुत प्रबल नहीं है, बहुत ज़्यादा नकारात्मक स्थिति में नहीं है, इसीलिए ये सिर्फ आपको थोड़ा मानसिक दोष दे सकती है, लेकिन कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं करेगी और वो मानसिक दोष भी नहीं देगी अगर आप यह काम अपने जीवन में करते हैं। हस्तरेखा के माध्यम से वह सारे ही उपाय दिए जाते हैं जो आपके कर्म के द्वारा हो, हाथों के द्वारा हो।
तो इसीलिए ये आप करिए, फिजिकल एक्टिविटी भी बढ़ेगी, माइंडसेट भी चेंज होगा, नई नई चीज़ें भी देखना, सो, सोचना या समझना शुरू हो जाएगी। दूसरा कि करियर में दिक्कत देखिए, ये क्रॉस का साइन जब ऐसे बनता है तो करियर में दिक्कत तो आती है, लेकिन ये क्या कर रहा है कि आपको करियर में अनकंफर्टेबिलिटी दे रहा है और उसके बाद में आपको सफलता दे दे रहा है। कैसे? क्योंकि अब यहाँ पर स्क्वायर का साइन बिल्ड होना शुरू हो रहा है। स्क्वायर का साइन थोड़ा और अगर ये मजबूत हो गया तो आपके जीवन में पावर, पोजीशन, अथॉरिटी, ये तीनों चीज़ें बढ़ेगी। आपके जीवन में फाइनेंशियल सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और आपके नाम या कर्म से दूसरों के काम होना शुरू होंगे। तो एक प्रश्न था आपका कि भाई के साथ मिलकर के बिजनेस करना कैसा रहेगा, तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इस तरीके का स्क्वायर बड़े स्तर का काम दर्शाता है। जो जॉब में है उनका स्क्वायर हो तो उनको कोई बहुत यानी बड़ी पावर मिल जाती है, लेकिन लिमिटेशंस भी आती है कि आप, आप अपने लाइफ में बहुत रिस्ट्रिक्टेड हो गए, आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हो गई है और आप, अब आप पर्सनल लाइफ कम इंजॉय करेंगे। ये कुछ ड्रॉबैक्स आते हैं जब पॉजिटिव साइन भी अगर बनता है तो। लेकिन अगर कोई इंडिपेंडेंट व्यक्ति है जिसके पास इस तरह की लिमिटेशंस नहीं है तो उसका काम बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू होता है। देश विदेश, शहर से दूसरे शहर, इस तरीके से काम बढ़ता है अगर स्क्वायर का साइन हो गया तो। तो ये कॉम्बिनेशन एक बहुत अच्छा दिखाई दिया। दूसरा ये है कि जो आपकी सेल्फ मेड लक लाइन है वो भी अब आपकी लक लाइन में मर्ज हो रही है और यहाँ से मरकरी लाइन स्ट्रांगली निकल रही है। ये दोनों कॉम्बिनेशन खुद के काम या खुद की इच्छा पर किए गए व्यापार से सफलता दिलाने वाली रेखा होती है और इसीलिए अंततः मनी ट्रायंगल का भी कॉम्बिनेशन है जो पैसे के लिए अथवा व्यापार में सफलता के लिए अथवा खुद के कर्म से मिलने वाले लाभ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो बिल्कुल बिना हिचकिचाए घबराए आप व्यापार करिए, पर ध्यान रहे नेक्स्ट ईयर अप्रैल के बाद ही करना है, उसके पहले मत करिएगा। उसके पहले अगर करने जाएंगे तो अड़चने, बाधा या वह सारी स्थितियां उत्पन्न होगी जो आपको एहसास कराएगी कि आपको बहुत बड़ा दोष है, आपके कारण ही ये चीज़ हो रही है। तो जब तक आप राहु रेखा का उपाय ना कर लें, अपने सूर्य को ठीक करने के लिए थोड़ा उपाय ना कर लें, तब तक अभी आप व्यापार में, में मत जाइए। नेक्स्ट ईयर से आप जा सकते हैं, फिर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगा। इसके बाद की हेल्थ ठीक नहीं रहती और चार पाँच साल से मानसिक दिक्कत भी है, अकेले कहीं जा नहीं पाते, बेचैनी, घबराहट होने लगती है। ये सब राहु के ही प्रभाव हैं। राहु के प्रभाव ने आपको हेल्थ इशू उतना मेजरली नहीं दिया, क्योंकि एक तो सहयोगी रेखा मंगल की भी चल रही है और लाइफ लाइन अब स्प्लिट हो रही है, स्प्लिट यानी चेंज हो रही है। तो ये होना बहुत अच्छा माना जाता है। ये हेल्थ में इम्प्रूवमेंट और लाइफ स्टाइल में पॉजिटिव चेंजेस को इंडिकेट करता है, जिसमें जगह, रहने का स्थान या कार्यशैली में परिवर्तन होना तय हो जाता है। तो यहाँ पर ये जो सारे कॉम्बिनेशन बन रहे हैं ये करेक्ट आपके 45 के एज में बन रहे हैं और ये सेल्फ मेड लक लाइन भी 44 एंड 5 में ही निकली हुई है। इसीलिए कहा जा रहा है कि अब स्थितियाँ अच्छी हो जाएंगी और अप्रैल से तो बहुत ही अच्छी हो जाएगी। अप्रैल तक भी प्रॉब्लम ना हो इसलिए उपाय आपको अभी से कर लेना चाहिए।
क्योंकि जिस किसी के भी हाथ में शनि पर त्रिशूल का चिन्ह आ जाए तो ऐसे जातक दूसरों के भले करने वाले ही होते हैं। त्रिशूल के चिन्ह वाले जातक जब भी देखने को मिले हैं, ऐसे जातक बहुत शांत, बहुत एकांत, बहुत ही अच्छे हृदय के माने गए हैं, देखने को मिले हैं अधिकतर मामलों में। रीज़न ये होता है क्योंकि त्रिशूल जो चिन्ह है वो अंततः शिव जी का ही चिन्ह है, और शिव जी जैसे भोले हैं तो उनके भगत भी या उनके चिन्ह धारण करने वाले लोग भी भोले किस्म के हो जाते हैं। अब इसका क्या परिणाम निकलता है कि आप जैसे जातकों के दिल से किसी के लिए दुआ निकल गई तो वो व्यक्ति बहुत फरता है, बहुत ऊपर उठता है, क्योंकि आप अपना कर्म दे रहे हैं उस दुआ के द्वारा। किसी के लिए बददुआ निकल गई तो वो भी लगती है पूरी की पूरी। त्रिशूल का चिन्ह इस बात को दर्शा रहा है कि आप अपने कर्म करते जाइए, बाकी सारी चीजें भोलेनाथ पे छोड़िए। आप बने हैं दूसरों की मदद करने के लिए, दूसरों, दूसरों को साथ देने के लिए, एक से ज़्यादा माध्यम से कर्म करने अथवा पैसे कमाने के लिए। और वो सारे पैसे किसके लिए उपयोग करेंगे? अपने लिए नहीं, दूसरों के लिए। तो सिर्फ उस पर आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपका कर्म यहीं तक सीमित है और यहाँ तक आपको करना ही है। अब जैसे जॉब में आप दूसरे काम अभी तक नहीं किए हैं तो वो कहीं ना कहीं आपको नेगेटिव थिंकिंग करा रहा है। तो राहु की जब रेखा हमारे लाइफ में पॉजिटिव इवेंट करके जाती है तो वो किसी ना किसी पॉजिटिव लाइन के साथ मर्ज हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर ये मरकरी लाइन के साथ मर्ज हो गई तो क्या करेगी, व्यापार दे जाएगी, अच्छे कनेक्शंस दे जाएगी, आपके अंदर से फियर ख़त्म करके जाएगी और आपको थोड़ा एडवांस बना करके जाएगी। एडवांस यानी कि जो डिजिटल मार्केटिंग होती है, मार्केट जो सेंस होता है, वो सारी चीज़ें इंप्रूव आपके अंदर में समय समय के साथ हो जाएगी। तो ये इसीलिए पॉजिटिव राहु रेखा भी पॉजिटिव इवेंट ही करके जा रही है। क्यों? क्योंकि त्रिशूल का चिन्ह है शनि पर। शनि पर कोई भी या सूर्य पर कोई भी जब चिन्ह आता है तो वो बहुत महत्वपूर्ण चिन्ह हो जाता है। लाइफ फिर नॉर्मल देखने को नहीं मिलती, बड़े स्तर का काम करना पड़ता है, नहीं करते हैं तो बड़ा नुकसान भी हो जाता है। तो इसीलिए आपको आपकी मानसिकता बढ़ानी चाहिए, बड़े स्तर का रिस्क लेना चाहिए, बड़े स्तर पर सोचना चाहिए, अपने तक ना सीमित होते हुए सिर्फ दूसरे या सभी के कल्याण के बारे में कर्म करना चाहिए। आप देखिए आपका जीवन कितना अच्छा हो जाता है, आपको हर दिन उठने में फिर मज़ा आएगा। अकेले आप यात्रा कर ही नहीं सकते, दस लोग करेंगे आपके साथ, क्योंकि आपके पास काम ही इतने बड़े स्तर का है। तो इसीलिए ये सारे कॉम्बिनेशन बहुत अच्छे जा रहे हैं, चिंता करने वाली बात मेजरली कोई भी दिखाई नहीं दे रही है। हेल्थ की जहाँ तक बात है तो जो आप भ्रामरी योगा करेंगे, प्राणायाम करेंगे, किसी भी तरह की योगा करेंगे, हेल्थ में इम्प्रूवमेंट होना शुरू हो जाएगा। और जहाँ तक रहा कि आपकी वजह से फैमिली को भी बुरा लगता है, तो देखिए आपके जो लाइफ लाइन है उसमें से एक और हल्की सी दो ये रेखा, इसने तो आइलैंड ही बना दिया, लेकिन ये एक रेखा नीचे की तरफ है और हल्की हल्की एक दो और भी ऊपर है। तो जब नीचे की तरफ ऐसी रेखा आती है तो ये डिटैचमेंट देती है, किसी से दूर करवाती है। तो इसीलिए यह सारी चीज़ें आपके जीवन में हो ही इसलिए रही है ताकि आप अपने पर ज़्यादा ध्यान दें और अपने द्वारा दूसरे को लाभ पहुंचाएं।
तो इसीलिए आपको किसी से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखने की, बहुत ज़्यादा किसी के बारे में सोचने की आवश्यकता नहीं है। ऑब्वियसली ये हमारे लिए कहना आसान है, लेकिन जब आप करने जाएंगे तो थोड़ी मुश्किलात आएगी, परंतु आपको आपके विज़न को बढ़ाना चाहिए, जुपिटर को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। जुपिटर जब स्ट्रॉन्ग होते हैं तो हमारा vision, thought process, analytical capacity, observation और नॉलेज का उपयोग करना सब कुछ बढ़ जाता है। इसको ठीक करने के लिए आप पीपल का पेड़ लगा सकते हैं और पीपल या बरगद के पेड़ की सेवा के अतिरिक्त पानी दे सकते हैं, केले का पेड़ लगा सकते हैं। इनके जो जड़ है उसको घर में लाकर ग्यारह बारह दिन पूजा करके अपने पास रख सकते हैं। तो ये विजडम देगा। प्योर आपकी लाइफ में सब कुछ है लेकिन हैप्पीनेस नहीं है। जुपिटर वीक है इसीलिए, क्योंकि जुपिटर की फिंगर जब बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो जाती है तो ऐसे जातक वो होते हैं कि चाहे दस लोगों ने कितना ही बुरा काम किया हो लेकिन उनके बुरे काम का जो परिणाम है वो अपने ऊपर ले लेते हैं। जैसे कि गलती मेरी ही थी, मेरे ही द्वारा कुछ गलत हो गया। ऐसे जातक वो होते हैं जो दब जाते हैं, लड़ नहीं पाते अपने हक के लिए भी। आप जैसे जातकों में दिखावटीपन होता ही नहीं है, बहुत कम रिसोर्सेज के साथ भी लाइफ बहुत अच्छे से जी लेते हैं। तो ये सारी आदतें क्या कर रही हैं, नेगेटिविटी बढ़ा रही हैं। कैसे? आपके अंदर leadership quality, teaching quality, knowledge का यूटिलाइजेशन, ऑब्जर्वेशन क्वालिटी, विजडम और रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर, ये सब वीक कर रहा है। आपको आपके हक व हित के लिए लड़ना पड़ेगा, तब जाकर के आपके जीवन में फैमिली का सुख या फैमिली से लाभ या फैमिली से जो एक्सपेक्टेशन है वो सब ईजिली फुलफिल हो पाएगा। तो ये आप काम कर लीजिए, कपल ऑफ वीक या मंथ के अतिरिक्त जो परिणाम है वो बताइए, बहुत पॉजिटिव आपके साथ इवेंट्स होना शुरू हो जाएगा। फिलहाल आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि फिंगर की जो लेंथ है वो पूरे पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को इमीडिएट वर्क करने के टेंडेंसी को क्विकली एक्शन लेना, रिस्पॉन्ड करना, डिसीजंस पे काम करना, थॉट पर काम करना पसंद करते हैं। पेशेंस की कमी होती है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत बहुत बड़ी होती है, बहुत ज़्यादा होती है। तो आप जैसे जातक अगर जॉब कर रहे हैं तो सेटिस्फाइड तो हो ही नहीं सकते लाइफ में, क्योंकि जॉब में रिस्ट्रिक्शंस हैं, इंडिपेंडेंसी नहीं है। शॉर्ट फिंगर इंडिपेंडेंट बनाना चाह रहा है, वह काम जिसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस ना हो वो करवाना चाह रहा है। तो यहाँ पर आप बिजनेस में जाएंगे, आपको खुशी आएगा, आपको तरक्की होगी, नो डाउट। और मंगल की रेखा आपके हाथ में है, इसीलिए आपको जो है आपके भाई के साथ में काम कर लेना चाहिए। अगर ये रेखा नहीं होती तो फिर आप खुद का कोई काम करते उसमें फिर सफलता मिलता। लिटिल फिंगर जब भी इंडिपेंडेंट होती है तो सुन सबकी लेते हैं, करते अंततः अपने मन की हैं। वहीं सेकंड थर्ड फिंगर में गैप हो तो इस कंडीशन में अपने खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स के अकॉर्डिंगली काम करना पसंद करते हैं। लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी सी शॉर्ट है तो इस कंडीशन में ये शाइनेस टाइप का नेचर दे देता है, बचपन में स्टेज फियर देता है, आगे से लेकर कम्युनिकेट करने में अपनी पूरी बात को कहने में तकलीफ आती है, मनी मैनेजमेंट थोड़ा वीक होता है, कमिटमेंट नहीं देना चाहिए, मल्टीपल वर्क एक समय पर करने से बचना चाहिए।
बिना सोचे समझे कहीं साइन करने से, कोई निर्णय लेने से बचना चाहिए। लॉन्ग टर्म विजन या प्लानिंग करके काम करना चाहिए ताकि मरकरी आपको सफलता दे। मरकरी की सफलता क्या होती है? इंटेलिजेंसी का उपयोग होना, इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी होना, नॉलेज लर्निंग से ग्रोथ मिल जाना, रिलेशन सबसे बहुत अच्छे बिल्ड होने लगना, अपने कम्युनिकेशंस पर्सनैलिटी से किसी को अट्रैक्ट कर लेना, लाभ प्राप्त कर लेना और बिजनेस में सफलता बहुत हासिल करना, ये सब मरकरी में ही आता है। थर्ड फिंगर की लाइन जब स्ट्रांग होती है तो डेफिनेटली रिस्क टेकर बनाती है। तो कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते। क्रिएटिविटी या आर्टिस्टिक क्वालिटी अच्छी होती है, है इसीलिए हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन या माइनर चेंजेस करने की आदत देता है। बेसिकली यह सेल्फ मेड पर्सनैलिटी का साइन होता है, तो सिर्फ खुद के एफर्ट या मेहनत से तरक्की जीवन में ज़्यादा करते हुए पाए जाते हैं। फिंगर के ऊपर जब ऐसी सीधी खड़ी रेखा हो तो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच देता है। आप जैसे जातक वो होते हैं जो हर परिस्थिति माहौल में ढल जाते हैं, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना, लंबे मधुर रिश्ते निभा पाना, दूसरों की कद्र करना, दूसरों को समझना। इसीलिए आपके पास कोई भी व्यक्ति आएगा अपना डीप सीक्रेट बता के जाएगा, फ्रीली आपसे बात कर पाएगा बिना विदाउट एनी जजमेंट। क्यों? क्योंकि आपने अपनी वाइब ऐसी बना रखी है, आपने पॉजिटिविटी दूसरों के लिए बना रखी है। अपने लिए पॉजिटिव बनाना आपको ज़रूरी है, पहले अपने लिए पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए आपको डाउट, फियर, इन सारी चीज़ों से मुक्त होना ज़रूरी है। फिंगर के जो नोट्स हैं आपके यहाँ पर वो डेवलप ठीक जा रहे हैं, तो यह स्पष्टवादी किस्म का नेचर देता है, जिसके कारण सीधे स्पष्ट रूप से बातचीत करना, सुनना, विचारना नेचर में होता है। फेलेंजेस एंड इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़िया रहेगी। थंब का साइज यहाँ पर शॉर्ट है, टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, इमीडिएट एक्शंस या डिसीजंस या प्लानिंग कर लेना और उसमें भी अगर समय परिस्थिति अनुसार कुछ परिवर्तन करना हो तो कर लेना। शॉर्ट थंब क्या प्रॉब्लम देता है कि कंटिन्यूअसली कोई काम नहीं करने देता है, बार बार काम में एक तरीके से ब्रेक लेते हैं, थोड़ा आराम करते हैं, फिर कोई काम करते हैं, फिर थोड़ा रेगुलर चेंजेस करवा रहा है आपको। अच्छी बात यह है इसमें कि एक नेचर हो जाता है कि रात गई बात गई, तो इसीलिए लोगों की बातों को लेकर के बैठे रहने की आदत नहीं देता ये। पर शॉर्ट थंब है तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कभी भी बेचैन होकर के बिना सोचे समझे कोई भी काम करने जाएंगे, सफलता मिलना मुश्किल है। इसीलिए थोड़ा सा पेशेंस रख कर के, दूरदर्शिता रख कर के काम करिए, आपको दिक्कत नहीं आएगा। पाम का जब स्ट्रक्चर रेक्टेंगुलर हो और थोड़ा बहुत फैला हुआ भी हो तो इस कंडीशन में यह हार्ड वर्किंग नेचर भी देता है, लेकिन बड़ी सोच अप्रोच भी देता है। अब जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो आपका आउटर जोन है, जिसे सबकॉन्शियस माइंड जोन कहते हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो ये इंट्यूशंस बहुत अच्छे देता है। पूर्वानुमान, आभास, कुछ ना कुछ इंडिकेशंस पहले से आने लगती है, अच्छे या बुरे की भी।
दूसरा, चंद्र डेवलप हो गया तो क्यूरियोसिटी को बढ़ाता है, हमेशा नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करने की आदत देता है। मंगल को बढ़ा दिया, मंगल को स्ट्रॉन्ग कर दिया तो आपके अंदर एग्रेशन रहेगा, लेकिन कंट्रोल्ड एग्रेशन रहेगा। पर जब एग्रेशन फूटेगा तो कोई कंट्रोल कर ही नहीं पाएगा। इसके बाद में बुध को डेवलप कर दिया तो इसलिए बिजनेस इंटरेस्ट या बिजनेस लक वो दे रहा है। तो इसीलिए आप जैसे जातक जितना ज़्यादा रेंडमली कोई काम करते हैं अपने लाइफ में, वो रेंडमली काम करने से, रेंडमली चीज़ होने से सेटिस्फेक्शन आपको मिलेगा, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर आएगी? प्रॉब्लम खुद के कॉन्फिडेंस में आएगा। इसीलिए आपको आपके विजडम को, जुपिटर को मजबूत करने की बहुत ज़रूरत है। जुपिटर मजबूत जब होने लगते हैं तो नॉलेज जितना भी है ऑटोमेटिकली यूज़ होने लगता है। आपके पास नॉलेज की कमी है ही नहीं। दोनों हथेली में मस्तिष्क रेखा की स्थिति लंबी जा रही है, मधुर जा रही है, स्थिर है। अभी बात करेंगे हम यव के चिन्ह के बारे में पहले। तो यव का चिन्ह जब डेवलप प्रॉपरली नहीं होता है तो इस कंडीशन में एकाग्रचित होकर काम नहीं कर पाते, बार बार ध्यान या मन भटकता है, इसलिए मेडिटेशन करना ज़रूरी है। सेकंड फ्लेंज पर आड़ी रेखा जब भी हो तो बहसबाजी, लड़ाई झगड़ा जैसी चीज़ों से दूर रहना चाहिए। सीधी खड़ी रेखा जब भी हो तो बिना किसी के मांगे एडवाइस नहीं देना चाहिए, और अगर कोई मांग रहा है तो उसको पूरा इत्मीनान से बैठ के समझा देना चाहिए, क्योंकि सीधी खड़ी रेखा एट द एंड व्यक्ति को लॉजिकल बनाती है और जो लॉजिक आप लगाते हैं वो सब सही साबित होता है। तो ये लॉजिक अपने लिए लगाइए और अच्छे रिजल्ट्स आपको आएंगे। जुपिटर माउंट के ऊपर में हम देखें तो यहाँ पर आपकी प्रोग्रेस लाइन की अवेलेबिलिटी है। प्रोग्रेस लाइन जब होती है तो ये कंफर्मेशन दे देती है, एकदम टिक मार्क आ जाता है कि आपका जीवन लगातार परिवर्तित होता रहेगा पॉजिटिवली। कल से अच्छा आज, आज से अच्छा कल का दिन जाएगा। अगर कुछ नेगेटिव हो रहा है तो वो भी अच्छे के लिए ही होगा, आपके बुरे के लिए नहीं हो सकता। ये कमाल होता है प्रोग्रेस लाइन का। तो ये रेखा क्या करती है, जुनूनियत देती है, एम्बिशियस बनाती है, हमेशा प्रयत्नशील देखने को मिलते, किसी न किसी काम में एंगेज होते हुए हमेशा देखने को मिलते हैं। तो 18 साल की उम्र में ये रेखा निकली, इस उम्र से इनिशिएटिव लिया, सफलता पाई। 20 साल के उम्र में इंडिपेंडेंट हुए। फाइनेंशियली गेन्स जो है आपको 27 8 के बाद में बहुत अच्छा आना शुरू हुआ, और फिर उसके बाद लाइफ में जो पॉजिटिव चेंजेस है वो 18 के बाद में ही आ गई थी आपके। जुपिटर माउंट जब भी थोड़ा दबा रहता है या सैटर्न से दबता है तो फैमिली लाइफ में थोड़ी उदासीनता लाता है, इसलिए जो आप जुपिटर रेमेडी करेंगे तो वो उदासीनता को दूर करेगा, उदास होने के जो कारण है उसको दूर करेगा। तो फिर जो एक्सपेक्टेशन है फैमिली से या जो कुछ चाह रहे हैं या जो इज्जत सम्मान चाह रहे हैं, जो आपका हक का है, वो सब कुछ आपको प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। शनि की स्थिति एक ऐसी स्थिति होती है हथेली में जो सीधे इस बात का परिणाम देती है कि ये जीवन सफल होगा कि नहीं, इस जीवन में सारे कर्म आपके पूरे होंगे या नहीं, इस जीवन से आप संतुष्ट होंगे या नहीं। और शनि पर अगर त्रिशूल का चिन्ह आए तो साक्षात शिव जी की कृपा होती है कि वह आपको सब कुछ दे देंगे एट द एंड, भले ही कष्ट हो, परेशानी हो, कुछ भी हो, लेकिन सब कुछ आपके चरण पर आ जाएगा।
तो त्रिशूल का चिन्ह यहाँ पर है। पहली बात ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कर्म बहुत ज़्यादा है और अपने लिए नहीं दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा है, परंतु आपको कंसंट्रेशन ये करवाया जा रहा है कि आप खुद को समझिए, खुद के कर्म को समझिए। आप खुद अगर मजबूत नहीं रहे तो आप सबका क्या जो है काम कर पाएंगे, सबको क्या लाभ ही दे पाएंगे। त्रिशूल का चिन्ह इस बात को कंफर्म कर रहा है कि आप मल्टीपल सोर्स से अर्निंग करिए, मल्टीपल वर्क करिए, कोई दिक्कत नहीं है, मल्टीपल स्किल्ड वर्क करिए, ये सारी चीज़ें आपको फ़ायदा दी जाएगी। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप अपने लाइफ में जितना हो सके ऑनेस्ट रहिए, झूठ, फरेबी, दिखावटीपन, धोखेबाजी, षड्यंत्र जैसी चीज़ों से दूर रहिए। और वैसे आप इन सारी चीज़ों से रहते हैं क्योंकि जब हृदय से भाग्य रेखा निकले तो ये न्यायप्रिय व्यक्ति को बनाता है। आप जैसे जातक वो होते हैं जिन जो उनकी मदद करते हैं जिनका कोई ना कर रहा हो और जो व्यक्ति सही हो उनकी मदद करने जाते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन त्रिशूल का बहुत पॉजिटिव साइन है, गॉड गिफ्टेड साइन है। ये कॉम्बिनेशन व्यक्ति को धार्मिक, आध्यात्मिक, कृपालु, दयालु अथवा मेहनती और दानी बनाता है। इसीलिए 53 जैसी आप टच करेंगे आप सोशल वर्क बहुत ज़्यादा बड़े स्तर पर करना शुरू कर देंगे और आपके नाम से ट्रस्ट चल सकते हैं या आपके नाम से कोई ना कोई सोशल वर्क का प्लेटफॉर्म जनरेट अच्छा हो सकता है। इसके बाद में जो हमने यहाँ पे पाया कि स्क्वायर का साइन बन रहा है, स्क्वायर का साइन राजा बनाता है, मछली का चिन्ह जैसे कुलदीपक बनाता है वैसे स्क्वायर सूर्य पे हो तो राजा है। राजा का तात्पर्य कि दूसरों को खाना खिलाना, दूसरों को एम्प्लॉयमेंट देना, दूसरों को लाभ देना। कोई अगर आपके पास आए हाथ फैलाने तो खाली हाथ जाने ना देना। उसके लिए खुद का भंडार मजबूत होना ज़रूरी है। तो सूर्य पे स्क्वायर कंफर्मेशन देता है कि आप जहां भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, खासकर प्रॉपर्टी में, आपको लाभ मिलेगा। आप जितना ज़्यादा अपने आप को एक्सप्लोर करेंगे, नई नई जगह विजिट करेंगे, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ लाइफ में आना शुरू हो जाएगी। इस कंडीशन में सूर्य दर्शन करना, सूर्य देवता को नमस्कार करना और धर्म के अतिरिक्त रह करके काम करना, जैसे रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन मेंटेन करके वर्क करना, एक समय पर एक काम करना, फोकस एक काम पर पूरा लगाना, फिर दूसरे काम पर अगर बचता है एनर्जी तो लगाइए। और सूर्य नमस्कार डेली करना शुरू करिए एटलीस्ट 21 टाइम्स। तो आप पाएंगे कि आपके अंदर एनर्जी, कॉन्फिडेंस और विजन, ये तीनों चीज़ बढ़ रहा है और स्क्वायर का साइन जल्दी कंप्लीट हो रहा है, तो आपकी प्रॉपर्टीज़ या प्रॉस्पेरिटी इंक्रीज हो रही है, वेल्थ इंक्रीज हो रहा है। और वो या उसका शुभ परिणाम कैसे मिलेगा? जब आपका पावर पोजीशन बढ़ेगा। तो जो कोर्ट केसेस की बात है वो जब किसी के हाथ में सूर्य मजबूत हो तो कोर्ट केसेस चाहे दस हो या दस लाख हो, जीत जाते हैं। इसलिए डरने की ज़रूरत ही नहीं है कि कोई लीगल एक्शन या प्रॉब्लम आएगा। सूर्य अच्छा है, सूर्य क्षेत्र अच्छे हो रहे हैं, तो फिर पहली बात तो ये प्रॉब्लम आती नहीं है। और इन केस अगर आ भी जाए, कोई ज़बरदस्ती करे तो वो ऑटोमेटिकली हार जाएगा।
तो जब भी त्रिशूल का चिन्ह सूर्य पे नीचे की तरफ आता है या बायफोर के साइन आते हैं तो ये इस बात का भी प्रमाण है कि आपका ध्यान भटक रहा है, मन भटक रहा है, बहुत ज़्यादा एकाग्रचित नहीं हो पा रहा है। मेडिटेशन या गायत्री मंत्र का जाप करना भी फोकस को बढ़ाता है। और सूर्य की रेखा अंततः अच्छी है तो सिर्फ अभी के समय पे थोड़ा डाउट या ट्रबल आपको इन छः महीनों के अतिरिक्त आ सकता है करियर के रिगार्डिंग, परंतु ध्यान रहे कुछ खराब होगा बहुत अच्छे के लिए होगा। तो कुछ प्रॉब्लम्स आएंगे, कुछ चीज़ों में जस्टिस नहीं मिल सक नहीं मिलने के चांसेस हैं, परंतु वो चीज़ आपको अपग्रेड कर देगी पोजीशन या पावर में। मरकरी के ऊपर मल्टीपल लाइन है, ठीक है, अच्छी बात है। Communications, marketing skills, work management को अच्छा कर देता है। हृदय रेखा का झुकाव जब या हृदय रेखा से रेखाएं यूनियन लाइन की तरफ जाए तो पार्टनर के प्रति डेडिकेशन को बढ़ाता है, ऑनेस्टी लॉयल्टी को बढ़ाता है। हार्ट लाइन की स्थिति ठीक है और हो रही है तो हेल्थ के रिगार्डिंग मेजर इश्यूज या प्रॉब्लम नहीं आएगा। हार्ट लाइन जब एकदम स्ट्रेट होती है तो वर्कोहोलिक नेचर होता है, खाली बैठना पसंद नहीं करते, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखना अथवा किसी ना किसी काम में एंगेज रखने जैसी आदत या चाहत को बढ़ावा देता है। आप जैसे ज़्यादा बहुत कर्मठ होते हैं, यानी बाहर का काम घर में ला करके करते हैं, और अगर किसी दिन काम नहीं किया, किसी दिन अपने दिन को यूटिलाइज नहीं किया तो ऐसा लगता है कि जीवन अब पूरा हो रहा है। तो ये कॉम्बिनेशन अच्छे रिजल्ट्स और देगा अगर आप रेगुलर बेस भगवत गीता पढ़ना शुरू करें या कोई भी स्क्रिप्चर, स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ना शुरू करें तो ये आपके मन को शांत करेगा। अगर नहीं पढ़ पा रहे तो कम से कम सत्संग, भजन, कीर्तन सुन लिया भी करें तो भी आपको सुकून प्राप्त होगा। मस्तिष्क रेखा में जैसे हमने देखा कि प्रोग्रेस लाइन निकली थी, वैसे ही आपकी माइंड लाइन बचपन से बहुत शार्प है, तो आपके अंदर ग्रेस्पिंग स्किल बचपन से बहुत अच्छा रहा। और यहाँ पर जब ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन होता है तो अचीवमेंट्स मिलते हैं टीन एज में, स्कूल लाइफ में, अपने एजुकेशन या बुद्धिमत्ता के कारण। फिर इसके बाद में आपको मंगल की रेखा ऐड हुई तो थोड़ी बेचैनी या मेंटल स्ट्रेस आपने आपको फेस करना पड़ा तकरीबन 19 से 21 के मिड में। फिर उसके बाद एक राहु, माफ़ करें, मंगल की रेखा काट के गई 24 में। किसी रिलेशंस जब स्ट्रेस आता है तो ये रेखा आती है, मेंटल स्ट्रेस को मेनली दर्शा रही है। फिर छोटे छोटे स्तर पे 25 में, 28 या 9 में आपको थोड़ा सा टेंशन डिप्रेशन का सामना करना पड़ा, यानी रिस्ट्रिक्टेड समय था, ज़्यादा प्रोग्रेस ग्रोथ नहीं हुई। फिर माइंड लाइन से एक शाखा मरकरी के तरफ झुकी और फिर माइंड लाइन में परिवर्तन यहाँ पर हुआ, और ये परिवर्तन आपके जीवन में तकरीबन 45 के एज में हो रहा है। तो यानी अभी जो आपके माइंड में ये चल रहा है कि क्या क्या काम कर लें, कन्फ्यूज़न ज़्यादा चल रहा है, मल्टीटास्किंग नेचर आपके अंदर अभी आ चुका है, मल्टीपल स्किल्स पे वर्क चल रहा है, मल्टीपल इंटरेस्ट डेवलप हो रहे हैं, आप 45 से बिल्कुल शांत हो जाएंगे। इन द सेंस आपका माइंड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, या कह सकते हैं कि कूल, कामनेस या पीसफुलनेस मेंटल लेवल पे आपको आना शुरू हो जाएगा।
और यहाँ ये जो रेखा इसका प्रभाव जो है माइंड लाइन के एज के अकॉर्डिंगली नहीं बताया गया, इसका प्रभाव पूरी इस रेखा को जज करके बताया गया है कि ये 44 एंड हाफ तक ही आपको दिक्कत देगा। इसके बाद में यहाँ पर हम देखें तो मरकरी लाइन स्ट्रांगली निकली हुई, उसमें भी मर्ज होगी रेखा तो फ़ायदा ही दे करके जाती है। वैसे ही एक किसी दूसरे काम से जब हमको पैसा आता है या लाभ मिलता है तो थोड़ी हल्की रेखा ऐसी आ जाती है और ये भी आपको पैसा ही दे रही है। आपकी जो लक लाइन की स्थिति है उसमें देखा जाए तो लक लाइन आपका धीरे धीरे सैटर्न की तरफ स्ट्रांगली जा रहा है, तो इसीलिए सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। थोड़ा चंद्र से झुक करके रेखा निकले तो मन का सारा काम होगा जीवन में, और जब मून लक लाइन हो या सेल्फ मेड लक लाइन दोनों मर्ज हो जाए तो खुद के मेहनत और दूसरों के सहयोग से जीवन में प्रगति मिल जाती है। जीवन रेखा के ऊपर में एक दो तीन मेजर जो है वरीज लाइन आई, थर्टी थ्री फोर और एक अप्रोक्सीमेटली थर्टी एट नाइन, और फिलहाल के समय में फैमिली के रिगार्डिंग स्ट्रेसेस आ रहा है हल्का फुल्का ये सब। करेक्ट फोर्टी फाइव के बाद में एक भी स्ट्रेस लाइन नहीं है, तो लाइफ देखिए कितना स्मूथ हो रहा है एक अचानक से। और यहाँ पर हमको तकरीबन फिश सिंबल का साइन डेवलप होता अभी दिखाई दे रहा है, तो ये मोक्ष भी देता है, एक से ज़्यादा जगह पर रेसिडेंस भी देता है, लंबी आयु को भी निर्धारित करना शुरू करता है, फैमिली कनेक्शन सपोर्ट को बढ़ाता है। अंदरूनी मंगल की स्थिति अच्छी है, ये मंगल की रेखा हमेशा व्यक्ति के अंदर हौसला जुनून बनाए रखती है, हिम्मत हारने नहीं देती, और ये मंगल की रेखा अपनों या दूसरों से सपोर्ट दिला जाती है। बाहरी मंगल विकसित ठीक है तो मानसिक बल अच्छा है, पता है कि कहाँ अपनी एनर्जी लगानी है नहीं लगानी है। इस तरह की यहाँ की आड़ी रेखा अननेसेसरी वरीज देती है, जो ओवर थिंकिंग नेगेटिव थिंकिंग के कारण भी आता है, या जब हमारे पितृ पूर्वज हमसे खुश ना हो तो भी ऐसी रेखाएं आ जाती है जिसका दुष्परिणाम हमारे घर में होता है। आप बाहर तो राजा हैं, घर में आकर के आपको ज़ीरो होना पड़ता है, या उन सभी लोगों को जिनकी ऐसी आड़ी रेखाएं ज़्यादा होती हैं। इसको ठीक करने के लिए पितृ पूर्वजों की आराधना करना, उनके नाम से खाना निकालना या उनके नाम से डोनेशंस करना बहुत ज़रूरी होता है। हर बात के प्रति ग्रेटिट्यूड रखना, मानसिकता या नज़रिया बदलना बहुत ज़रूरी होता है। खुद को बहुत ज़्यादा कूल काम रखना और इन्वेस्टमेंट मोस्ट प्रोबेबली अपने खुद के नॉलेज, स्किल्स, स्पेशलाइजेशंस पे करना, सराउंडिंग्स पे करना, सराउंडिंग बहुत क्लीन रखना, साफ सुथरा वातावरण रखना, मानसिकता रखना। शुक्र की आड़ी रेखा को ऐसे ही ख़त्म कर देता है, और ये आड़ी रेखा जैसी कम या ख़त्म हुई या धोरी धुंधली हुई, आप पाएंगे आपके जीवन में बहुत सारी चीज़ों से आपको खुशी आ रही है, संतुष्टि आ रही है। सीधी खड़ी रेखा अच्छी है, और अच्छी अगर ये होती और ज़्यादा डेवलप होती है तो अच्छी संगत आदत लोग आपको जीवन में बढ़ जाएंगे। केतु की स्थिति पर ट्रायंगल, जीवन में इतने बड़े स्तर का काम करना कि आने वाली पीढ़ी को लाभ मिले, उसकी निशानी है। और चंद्र की आड़ी रेखा, नींद के शेड्यूल में प्रॉब्लम, मन बेचैन, दर्शाती है। तो यहाँ पर इस तरह की आड़ी रेखा या और अधिक एक दो आड़ी रेखा और हो तो मन बेचैन जब भी रहे तो शिव जी की आराधना कर लीजिए, किसी भी तरह से लाभ मिलना शुरू होगा। चांदी का चेन भी पहन सकते हैं और जल जो है निश्चित रूप से, निरंतर रूप से शिव जी पर अर्पित करते रहिए। इसके अलावा यात्रा, धार्मिक यात्रा पर थोड़ा ज़्यादा कंसंट्रेशन दीजिए। किसी भी मनोकामना को सिद्ध करने के लिए आप कहीं दूर की धार्मिक यात्रा करेंगे, वो काम आपका हो जाएगा। और लेफ्ट हैंड में हम देखें तो यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ से भी लक लाइन सैटर्न से होते हुए गुरु की तरफ झुक रही है। आप इस चीज़ का ध्यान रखें, जितना अच्छा हो, जितना बड़ा हो, जितना दूर का हो उतना सोचिए, उतनी बड़ी इच्छाएं रखिए, जितना हो सके लोगों के भले के लिए सोचिए, करिए। आपको जीवन में कभी भी पलट के देखना नहीं पड़ेगा। ये भाग्य रेखा जब दोनों हथेली में शनि तक बहुत क्लीनली पहुंचती है, पूरा कर्म क्लियर होता है, रिटायरमेंट बहुत अच्छा होता है, पैसे की कोई कमी नहीं होती, भाग्य का सहयोग हमेशा मिलते रहता है। तो यह भाग्य और कर्म को मजबूत करता हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए आपका स्वास्थ्य बहुत जल्दी सुधरेगा और अच्छे स्वास्थ्य, अच्छे मन से बहुत बड़े अथवा अच्छे काम आपके द्वारा होंगे। और ये सारी स्थितियां 45 से लेकर के 53 के मिड में ही होगी मोस्ट प्रोबेबली। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों के आपके उत्तर मिल गए हों। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।